अभी राहत नहीं कुछ छूट के साथ लोगडाउन बढ़ानी की तयाय इस सब्ता कर लेगी सरकार फैसला प्रदेश में 24 माई तक लोगडाउन लागू है लोगडाउन को लेकर आगे सरकार का क्या रुख रहेगा इसे लेकर इसी हफते सरकार बैठक करेगी लेकिन सूत्रों का कहना है कि सरकार लोगडाउन की अभगी को 31 माई तक के लिए बढ़ाने का मन बना चुकी है हाँ लांकी इस बार सरकार छूट का दायरा कुछ बढ़ा सकती है खास कर उन छेत्रों के लिए जहां संक्रमण की दर 10 प्रतिशत से भी नीचे चल रही है प्रदेश में माई के पहले हफ़ते में ही संक्रमण दर 30 प्रतिशत तक पहुँच गई थी लेकिन दूसरे हफ़ते के बाद से ही संक्रमण में तेजी से कमी दर्स की जा रही है मोदों का आकड़ा भी कम हुआ और संक्रमतों के मकाबले रीकवर होने वाले मरीजों की संक्या में भी बढ़ोतरी है फिलहाल राज्य में संक्रमण की दर 20 प्रतिशत के आसपास है कोरोना संक्रमण की बढ़ते मामलों को देखते वे राज्य सरकार ने 19 अप्रैल से ही लोगडाउन लागू कर दिया था तीन माई के बाद सरकार ने लोगडाउन की अवधी को बढ़ा दिया स्वास्ते विभाके सूत्रों का कहना है कि माई के अंति तक प्रदेश में कोरोना की चेंड ब्रेक होने की उम्मीद है लेकिन सरकार जोखिम नहीं उठाना चाहती इसलिए लोगडाउन को पुरी तरह से खतम नहीं किया जा सकता किसानों और मन्रेगा श्रमिकों को मिल सकती है राहत दरसर प्रदेश में अब रभी का गुआई सीजन शुरू होने वाला है ऐसे में लोगडाउन के दोरां किसानों को खाद बीच खरीदने की चूट दी जा सकती है इसके अलावा मन्रेगा में कामों को मंजूरी मिलने की उम्मीद है कारों बाहर के लिहाद से भी छूट का दायरा बढ़ाया जा सकता है सरकारी दफ्तरों की समय सीमा बढ़ाई जा सकती है दो दिन पहली राजसरकार 21 जून तक के लिए पहली ही प्रदेश मिधारा एक से चम्मालिस नागू कर चुकी है